सवे भवंतु सुखिनः। भाग सात। आ जाओ प्रभु, हम तुमको रंग लगाएँ। माइकल जैक्सन डेढ़ सौ साल जीना चाहता था। बारह डॉक्टर रोज उसकी जाँच करते थे। खाना लेबोरेटरी में चेक होता था। पंद्रह लोग व्यायाम कराते थे। लेकिन इक्यावन साल ही जीवित रहा। यानी पचास साल के बाद का जीवन उस अदृश्य शक्ति द्वारा भिक्षा, उपहार, बख्शीश की ज़िंदगी होती है। यानी पचास माइनस साठ साल की उम्र के बाद तो धर्ममय जीवन जीना ही चाहिए। मन का मैल खत्म करना ही चाहिए। उस प्रभु के रंग में रंगने का प्रयास करना ही चाहिए। उस अदृश्य का दर्शन करने का प्रयास करना ही चाहिए। पचास वर्ष की उम्र के बाद अथवा सेवानिवृत्ति के बाद का जीवन भिक्षा, उपहार, बख्शीश के जीवन की तरह है, जो पता नहीं कब समाप्त हो जाए। इस मन को विषय विकार ने मैला कर रखा है और विषय विकार के कारण ही मनुष्य पाप कर्म करता है। चाहे कोई रैदास जी, कबीर जी की तरह गृहस्थ हो अथवा कोई गृहस्थ छोड़कर वन, जंगल या अन्यत्र रहे, सफल वही होता है जिसका मन संसार से अलग हो जाता है, क्योंकि तन संसार से अलग हो ही नहीं सकता। जब तक जीवन है तब तक संसार का संबंध तन से जुड़ा हुआ रहता ही है। अतः जब यह मन संसार से हटकर प्रभु गुरु की वाणी के अनुसार चलना प्रारंभ करता है, तब मन का यह मैल उतरने लगता है। तब विषयों इंद्रियों के भोगों की चाह नहीं रहती है, और जब इंद्रियों के भोगों की चाह नहीं रहती तो विकार भी स्वत ही नष्ट हो जाते हैं, और जब विकार नष्ट होते हैं तो पाप भी स्वत ही नष्ट हो जाता है और मन उज्जवल हो जाता है। और जब मन उज्जवल होता है तो जैसा कि गीता में लिखा है कि शीतलता प्रदान करने वाला हजारों सूर्य के सदृश प्रकाश अंतर में प्रकाशित होता है। कुछ गुरुओं ने इस प्रकाश की अलग अलग विवेचना की है। उस प्रभु का ही ज्ञान आज हर गुरु शिष्यों को प्रदान करते हैं, अतः वह प्रभु गुरुओं का भी गुरु है। उस परम गुरु परमात्मा के समान कोई नहीं, उसके जैसा ज्ञानी कोई नहीं, उसके जैसा दानी कोई नहीं। उसी ने आत्माओं को अपने स्वरूप को दिखाकर जन्म मरण के चक्र से मुक्त किया है। यह सब कुछ तभी संभव होता है जब उसके अतिरिक्त कोई चाह नहीं रहती, कोई कामना नहीं रहती, कोई वासना नहीं रहती। परमानंद, दिव्य सुख, प्रभु दर्शन, आत्मदर्शन आदि मनुष्य के मन के संस्कारों पर आधारित है। जैसे कोई जन्म से निर्धन हो लेकिन अपने कर्म के कारण निर्धन से धनवान बन जाता है, कोई जन्म से धनवान हो लेकिन अपने कर्मों से निर्धन बन जाता है। उसी तरह परमानंद, दिव्य सुख, प्रभु दर्शन, आत्मदर्शन की प्राप्ति के लिए निकृष्ट से उत्तम, उत्तम से अति उत्तम और अति उत्तम से सर्वोत्तम बनना अनिवार्य शर्त है। अश्व की नस्ल पर एक उपदेश है कि चार तरह के अश्व होते हैं। सर्वोत्तम अश्व जो कोड़े की छाया देखकर ही चल पड़े, अति उत्तम अश्व जो कोड़े की फटकार सुनकर चल पड़े, उत्तम अश्व जो कोड़े की चोट खाकर चल पड़े, निकृष्ट अश्व जो खूब कोड़े खाए फिर चले और फिर रुक जाए, फिर कोड़े खाए फिर चले।
ऐसे ही मनुष्य भी चार तरह के होते हैं। सर्वोत्तम मनुष्य तो वह है जो गुरु का उपदेश कानों में पड़ते ही उसकी पालना प्रारंभ कर दे, यानी गुरु की सत्यवाणी, चाहे वह किसी के भी द्वारा, किसी भी माध्यम से उसके संपर्क में आए, यानी चाहे कानों के द्वारा आए या आंखों के द्वारा, पका आए या सुनकर, उसके हृदय को चीरकर उसके हृदय में समाहित हो जाती है। और ऐसे लोगों का कल्याण सुनिश्चित है। अति उत्तम। कोई भी गुरु उपदेश करे, लेकिन उसका उपदेश सुनकर जिसे अपने गुरु की वाणी की याद आ जाए और शुभ कर्मों की ओर बढ़े, यानी केवल उपदेश कानों में पड़ने पर ही सुधरना और उपदेश भूलते ही फिर ठहर जाना, और फिर कोड़े रूपी वाणी कानों में पड़ते ही फिर सुधरना, ऐसे लोगों का कल्याण हो भी सकता है और नहीं भी। यदि उनके मन में अति उत्तम से सर्वोत्तम बनने की ललक है तो फिर मंजिल सुनिश्चित है, अन्यथा नहीं। उत्तम जो केवल अपने गुरु की वाणी, गुरु का सानिध्य पाकर ही उसकी पालना करे, ऐसा मनुष्य केवल और केवल अपने गुरु की वाणी सुनकर ही अपना सुधार करने के लिए कुछ श्रम करता है। अन्य गुरु चाहे कुछ भी कहे, चाहे उसके स्वयं के गुरु की वाणी के अनुसार ही कहे, लेकिन वह उसे गलत ही मानता है, क्योंकि केवल अपने मालिक द्वारा कोड़ा खाने की जो आदत हो जाती है, ऐसा व्यक्ति जब तक अति उत्तम और फिर सर्वोत्तम नहीं बनता तब तक मंजिल सुनिश्चित नहीं। निकृष्ट जो सुधरना ही नहीं चाहता, जो ना सत्य ही पसंद करता है ना असत्य ही, केवल और केवल अपनी मनमानी करता है और स्वयं को बुद्धिमान तथा अन्यों को मूर्ख समझाता है, ऐसा व्यक्ति धर्म की दौड़ से बाहर रहता है, और जहां धर्म नहीं वहां मुक्ति भी नहीं। ऐसे व्यक्ति ना आत्म दर्शन पाते हैं ना प्रभु दर्शन पाते हैं और जन्म मरण के चक्र में फंसे रहते हैं। सार सर्वोत्तम बनाती है गुरुवाणी, यानी गुरुवाणी रूपी पारस मणि की पालना से ही मनुष्य ध्यान के माध्यम से विषय विकार पाप से रहित होता है, यानी तामसिक से सात्विक सर्वोत्तम बन जाता है। जो सत्यवाणी सभी धर्म गुरुओं की वाणी से निकली है, कम से कम उस सत्यवाणी की पालना करने पर ही सर्वोत्तम बना जा सकता है। कोई सर्वोत्तम उत्पन्न नहीं होता, सर्वोत्तम बनना पड़ता है। सर्वोत्तम बनाती है गुरुवाणी, सर्वोत्तम बनाता है गुरुवाणी के अनुरूप आचरण, और फिर वह अदृश्य खजाना मिल ही जाता है जो सारे खजानों से बढ़कर हैं, जिस खजाने तक पहुंचने और उसे प्राप्त करने के कारण ही महावीर स्वामी भगवान बुद्ध, दयानंद जी आदि ने सर्वस्व त्याग दिया और कबीर रैदास जी जैसे संत मोह माया से दूर ही रहे। सर्वोत्तम ही अदृश्य शक्ति के रंग में रंग पाता है। सबका भला हो।